Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं बीमारियों का राज खोलती हैं आंखें। यही सब कुछ हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आंखों से किस तरह से प्रत्येक बीमारी का पता चलता है। कहते हैं आंखें हमारे हर एक राज को खोल देती हैं, चाहे ये झूठ बोलने का हो या फिर गम छुपाने का। लेकिन क्या आप जानते हैं ये आंखें आपके सेहत के बारे में भी बहुत कुछ बता सकती हैं? जी हाँ, आंखों पर अगर आप थोड़ा ध्यान दें तो इससे समय से पहले बीमारियों का पता चल जाता है। इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं। इससे समय से पहले बीमारियों का पता लगाया जा सकता है और उनका उपचार भी कर सकते हैं। तो चलिए, नंबर वन है आंखों का रंग सफ़ेद होना। आंखों का रंग गुलाबी या लाल के बजाय सफ़ेद होना भी कई तरह की समस्याओं की ओर इशारा करता है। अगर आपकी आंखें काफ़ी ज़्यादा सफ़ेद या पीली हो रही हैं तो यह पीलिया की ओर इशारा करता है। यह ब्लड में बिलीरुबिन की स्तर बढ़ बढ़ने की वजह से होता है। नंबर टू, आंखों से पानी आना। आंखों से पानी आने पर अक्सर हम सोचते हैं कि ये धूल या हवा की वजह से हुआ होगा, लेकिन हर बार ऐसा धूल की वजह से हो ये ज़रूरी नहीं। आंखों से पानी आने की कुछ बीमारियां भी हो सकती हैं, जिसमें डायबिटीज़ भी शामिल है। इस स्थिति में आंखों पर धब्बे भी नज़र आते हैं। वही ब्लड वेसल्स कमज़ोर होने की वजह से भी यह लक्षण हो सकते हैं। नंबर तीन, आंखों में ड्राइनेस महसूस होना। आंखों में ड्राइनेस जैसा महसूस होना भी कई बीमारियों की ओर इशारा करता है। इसके मुख्य कारण आंखों में पर्याप्त रूप से आंसू न बनना, इसके अलावा बढ़ती उम्र में कुछ दवाओं के साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से भी आंखों में आंसू में ड्राइनेस महसूस होता है। नंबर चार, धुंधला सा दिखना। अगर आपको धुंधला सा नज़र आ रहा है तो अपने इस लक्षण को इग्नोर ना करें। इस तरह के लक्षण कई गंभीर बीमारियों की ओर इशारा करते हैं। इन बीमारियों में माइग्रेन, स्ट्रोक जैसी गंभीर बीमारी भी शामिल है। वहीं ब्रेन ट्यूमर जैसी घातक बीमारी की वजह से भी आंखों में धुंधलापन नजर आता है। नंबर पाँच, डार्क सर्कल और सूजन होना। आंखों के आसपास डार्क सर्कल या फिर सूजन जैसे लक्षण नजर आने को सामान्य न समझे। इस तरह के लक्षण न सिर्फ बढ़ती उम्र की वजह से दिखते हैं, बल्कि यह किडनी डिजीज, एनीमिया और थायराइड जैसी गंभीर बीमारियों की ओर इशारा करते हैं। आंखें हमारी समस्याओं के बारे में बहुत कुछ बयां करती हैं। अगर आप आंखों में दिखने वाले बदलाव पर ध्यान देंगे तो कई तरह की बीमारियों के बारे में पता लगाया जा सकता है। ओके गाइज, आई होप आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.